ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः। आज के वीडियो में हम तिरुमला की present situation, weather condition, Darshan में कितना टाइम लग रहा है, Alipiri मेट्टू मार्गम के लिए कुछ इंस्ट्रक्शंस भक्तों के लिए जारी किए गए हैं, क्या है वो इंस्ट्रक्शंस, बहुत सारे अलर्ट्स है Alipiri मेट्टू मार्गम के लिए जो भक्तों को जानना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। साथ ही तिरुमला और tirupati में कार Parking Areas कहाँ कहाँ पर है, क्या वो फ्री है या पेड है, उसके बारे में भी जानेंगे इस वीडियो में। साथ ही दर्शन में कितने टाइम लग रहे हैं और इसके साथ दिसंबर और वैकुंठ एकादशी के टिकट्स शेड्यूल के हिसाब से कब रिलीज होंगे उसके बारे में भी जानकारी हम इस वीडियो में देने वाले हैं, तो अंत तक बने रहें और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। सबसे पहले जान लेते हैं वेदर कंडीशन के बारे में। तिरुमला में अभी कोई बारिश नहीं हो रही है, हो भी रही है तो बहुत हल्की हल्की हो रही है। कुल मिला के वेदर बहुत ही क्लियर है, बारिश नहीं है लेकिन ठंड बहुत ज़्यादा है तिरुमला में, तो जितना हो सके अपने साथ गर्म कपड़े ज़रूर लेके आएं और अम्ब्रेलाज और रेनकोट भी लाएं, क्योंकि तिरुमला में बहुत ही ज़्यादा फ्लक्चुएट होता है, कभी बारिश तो कभी बहुत ज़्यादा ठंड पड़ जाता है। सितंबर के महीने से ही ये शुरू हो जाता है, तो आपको दो क्लाइमेट यानी बारिश और ठंड दोनों से बचने के पूरे इंतजाम करने पड़ेंगे। अब बात कर लेते हैं रश के बारे में। तिरुमला में अभी रश बहुत ज़्यादा है। कुल मिला के 31 कंपार्टमेंट्स में भक्त वेट कर रहे हैं। लगभग 50 कंपार्टमेंट्स होते हैं, उसमें 31 कंपार्टमेंट्स में भक्त वेट कर रहे हैं। ये भक्त वो भक्त हैं जिनके पास कोई भी टिकट नहीं है और वे डायरेक्टली लाइन में लगकर भगवान के दर्शन करने जा रहे हैं। इसे धर्म दर्शन कहा जाता है। माना जा रहा है कि ये भारी रश इसलिए है क्योंकि आने वाले दिनों में यानी सितंबर 18 से लेकर सितंबर 26 तक ब्रह्म महोत्सव है, इसीलिए ज्यादा रश होने की आशंका में पहले ही भक्त आकर भगवान के दर्शन करने के लिए आ रहे हैं। इसीलिए तिरुमला में कभी भी रश का अंदाजा आप पूरी तरह से नहीं लगा सकते हैं। जितना हो सके आप टिकट के साथ ही दर्शन करने के लिए जाए, या तो offline या तो ऑनलाइन। जितनी मेहनत आप धर्म दर्शन के लाइन में 14-15 घंटा खड़े हो के कर रहे हैं, उससे बेहतर है कि आप पहले ही offline Ticket के लिए पूरी मेहनत कर ले। आपको 3 से 4 घंटे में दर्शन हो जाएगा, मैक्सिमम 5 से 6 घंटे। लेकिन धर्म दर्शन में बहुत ज़्यादा तकलीफ हो जाती है। हमेशा offline के लिए 2 दिन एक्स्ट्रा रखें अपने जर्नी को छोड़कर। अभी की जो परिस्थिति है, लगभग 20 घंटे धर्म दर्शन के लिए लग रहे हैं। Online tickets के साथ जो जा रहे हैं उन्हें 2 से 3 घंटे लग रहे हैं और offline Ticket के साथ जो जा रहे हैं उन्हें 7 घंटे लग रहे हैं दर्शन के लिए, क्योंकि भीड़ बहुत ज़्यादा है। अगर भीड़ कम है तो offline tickets के साथ अगर आप जाते हैं तो 3 से 4 घंटे में दर्शन हो जाते हैं। तो जितनी हो सके offline Ticket ले ले अगर आपके पास ऑनलाइन टिकट नहीं है। offline tickets को लेने के लिए क्या-क्या प्लानिंग करनी है पहले ही मैंने वीडियोस में बता रखा है, एक बार सभी वीडियोस को ज़रूर देखें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप समझते हैं Alipiri मेट्टू मार्गम में कौन-कौन से इंस्ट्रक्शंस भक्तों को दिए जा रहे हैं। दो चल के जाने वाले मार्ग हैं, Alipiri मेट्टू मार्गम और Srivari मेट्टू मार्गम।
अगस्त के महीने में चीते के अटैक की वजह से एक छोटी सी बच्ची को जान गंवाना पड़ा। उसके बाद से संस्थान ने ऑपरेशन चीता लॉन्च किया, जिसमें अब तक 5 चीते को बोन में कैप्चर कर चुका गया है। इससे पता चलता है कि Alipiri मेट्टू मार्गम खतरे से खाली नहीं है। तो जो भक्त Alipiri मेट्टू मार्गम के थ्रू जा रहे हैं उन्हें अपने साथ-साथ अपने फैमिली मेंबर्स का ध्यान ज़्यादा रखना है। संस्थान अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा है। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के साथ मिलकर अभी तक 5 चीतों को पकड़ा जा चुका है, लेकिन प्रिकॉशन के लिए संस्थान हर भक्त को स्टिक्स दे रहा है। इसका मतलब ये नहीं है कि स्टिक से ही आप चीते के साथ फाइट कर सकते हैं, लेकिन संस्थान का ये दावा है कि सदियों से ये प्रथा चली आ रही है कि जब भी आप फॉरेस्ट से जाते हैं तो अगर आप स्टिक के साथ जाते हैं तो साइकोलॉजिकली आपको भी एक कॉन्फिडेंस आता है और एनिमल्स भी थोड़ा डरते हैं। तो इसीलिए कुल मिला के 40,000 स्टिक्स को दिया जा रहा है डिवोटीज को जो Alipiri मेट्टू मार्गम के साथ अपनी यात्रा कर रहे हैं। यहाँ पर हाई अलर्ट जोन गाली गोपुरम से लेकर 7th mile, जो कि लक्ष्मी नरसिम्हा स्वामी का मंदिर है, वहां तक है। अभी की जो परिस्थिति है उसमें गाली गोपुरम से, जो कि 2000 स्टेप के बाद पड़ता है, वहां से लेकर 7th mile तक जब तक 100 लोग इकट्ठा नहीं हो जाते हैं तब तक आपको आगे नहीं जाने दिया जा रहा है। तो गाली गोपुरम से लेकर 7th mile तक 100 लोग एक ही साथ चलते हैं। उस ग्रुप के आगे और उस ग्रुप के पीछे सिक्योरिटी गार्ड्स होते हैं और हर एक के हाथ में स्टिक होता है। यहाँ एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, छोटे बच्चे जो कि 12 साल से कम उम्र के बच्चे हैं उन्हें सिर्फ सुबह 6 बजे से लेकर दोपहर 2 बजे तक ही अनुमति है दोनों चल के जाने वाले मार्गों में। Alipiri मेट्टू मार्गम का टाइम सुबह 4 बजे से लेकर रात 10 बजे तक का होता है, जिसमें 12 साल से कम उम्र के बच्चों को सिर्फ सुबह 6 बजे से दोपहर 2 बजे तक ही अनुमति है। इसीलिए जो फैमिलीज बच्चों के साथ जा रहे हैं जिनकी उम्र 12 साल से कम की है, उन्हें टाइमिंग का खास ध्यान रखना है। उसी तरह Srivari मेट्टू मार्गम में सुबह 6 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक भक्तों को अनुमति होती है, लेकिन 12 साल से कम उम्र के बच्चों को सुबह 6 बजे से लेकर दोपहर 2 बजे तक की ही अनुमति है। तो एक तरह से फैमिलीज के लिए थोड़ा टफ टाइम है क्योंकि टाइमिंग का ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है जो लोग चल के जाने वाले हैं। इंस्ट्रक्शंस में ये भी बताया गया है कि जो लोग चल के जा रहे हैं रास्ते में किसी भी जीव जंतु को खाना नहीं खिलाएं, क्योंकि इन्हीं जीव जंतु के लिए चीते भी आते हैं। इसीलिए जितना कम आप इन जीव जंतुओं को खाना खिलाते हैं, ये जीव जंतु चल के जाने वाले मार्गों के आसपास घूमते हैं और उन ये चीते उस मार्ग में आ रहे हैं, तो इसीलिए संस्थान ये रिक्वेस्ट कर रहा है डिवोटीज को कि कोई भी चल के जो जा रहे हैं वो बीच में खाने पीने की चीज़ों को इन साधु जीवियों को बिल्कुल भी ना दे। दोनों चल के जाने वाले मार्गों के स्टार्टिंग पॉइंट में Luggage Counters हैं जहां पर आप लगेज सबमिट कर सकते हैं और उसके बाद अपनी यात्रा खत्म होने के बाद लगेज को कलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप मोबाइल को सबमिट नहीं करें। आप तिरुमला जाकर मंदिर के ऑपोजिट में ही बेड़ी आंजनेय स्वामी के मंदिर के पास में राइट हैंड साइड में आपको बोर्ड्स दिखाई देंगे, वहां से आप फॉलो करते हुए लगेज एंड मोबाइल काउंटर्स में जाकर अपने मोबाइल को सबमिट कर सकते हैं। सभी टिकट्स के एंट्री पॉइंट्स में भी आपको मोबाइल काउंटर्स मिल जाएंगे जहां पर आप इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को रख सकते हैं। अब समझते हैं tirupati में और तिरुमला में कार पार्किंग के क्या फैसिलिटीज़ हैं और क्या रूल्स है जो हमें फॉलो करना है। tirupati की अगर बात की जाए तो दोनों चल के जाने वाले मार्गों के स्टार्टिंग पॉइंट्स में आपको कार पार्किंग एरिया मिल जाता है। Alipiri मेट्टू मार्गम के पास में बालाजी लिंक बस स्टैंड में आपको पेड पार्किंग की फैसिलिटी होती है। आपके व्हीकल के हिसाब से पार्किंग चार्जेस होते हैं। ये चार्जेस 24 आवर्स के लिए एप्लीकेबल होते हैं। उसी तरह से Srivari मेट्टू मार्गम जो tirupati से लगभग 20 किलोमीटर दूर है, वहां पर भी आपको स्टार्टिंग में ही कार पार्किंग एरिया अवेलेबल है डिवोटीज के लिए, लेकिन ये वाइज डिसीजन नहीं है क्योंकि ये दूर है। तो बेटर है कि आप tirupati में बालाजी लिंक बस स्टैंड में अगर आप पार्क कर सके तो पार्क कर दे, अदरवाइज आप तिरुमला जाकर भी बहुत सारे कार पार्किंग एरियाज है। लेकिन तिरुमला में रश के हिसाब से आपको वेटिंग भी करना पड़ता है। अगर बहुत ज़्यादा रश है तो आपको ज़्यादा वेट करना पड़ेगा अपने कार को पार्क करने के लिए या टू व्हीलर को पार्क करने के लिए। अब समझते हैं तिरुमला में कौन-कौन से कार पार्किंग एरिया है। सबसे पहला है एमबीसी, दूसरा एटीसी कार पार्किंग एरिया, तीसरा main road opposite Alwal tank, चौथा राम बगीचा बस स्टैंड जो कि एक रिस्ट्रिक्टेड कार पार्किंग एरिया है। अगला है पद्मावती गेस्ट हाउस के पास में कार पार्किंग एरिया। ये सारे car parking areas free car parking areas है। ये एरियाज फ्री हैं लेकिन बहुत ज़्यादा वेटिंग होता है जब रश ज़्यादा होता है, तो उसी हिसाब से आपको यहाँ पर कार पार्क करना पड़ता है। इसमें से एमबीसी और एटीसी कार पार्किंग मंदिर के ज़्यादा पास है। यहाँ ध्यान दें, तिरुमला पहुँचने से पहले tirupati में ही आपको Alipiri चेक पॉइंट आता है, जहाँ पर आपको अपने व्हीकल के लिए पहले ही फी पे कर लेना है, जिसे टोल फी कहा जाता है, जहां पर आपको एक स्लिप दिया जाता है और उस स्लिप को आपको ध्यान से रखना पड़ता है क्योंकि इस स्लिप को दिखाकर ही आपको कार पार्किंग में रखने के लिए अनुमति मिलती है। फोर व्हीलर्स सुबह 3 बजे से लेकर रात 11:59 तक ही अलाउ किया जाता है। टू व्हीलर्स सुबह 6 बजे से शाम 6 बजे तक अलाउ किया जाता है। घाट रोड रात 12 बजे से लेकर सुबह 3 बजे तक बंद कर दिया जाता है, इस बात की जानकारी रखें। और जो लोग व्हीकल से जा रहे हैं उन्हें स्पीड गन्स का भी ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि जगह जगह में स्पीड गन्स हैं। जो स्पीड अलाउड है वो 23 टू 24 किलोमीटर्स पर आवर है, तो बहुत ही कम स्पीड में ही आपको जाना है घाट रोड में, अदरवाइज उन व्हीकल्स को संस्थान जब्त कर लेता है जो कि बहुत मुश्किल होता है छुड़वाना। इसीलिए अपने स्पीड लिमिट को ध्यान रखें, टाइमिंग का ध्यान रखें और Alipiri चेक पॉइंट पे यानी कि Alipiri टोल गेट में व्हीकल के टोल फी को ज़रूर पे कर ले। यूजुअली कार के लिए toll fee 50 rupees to and fro होता है। जगह जगह पर सीसीटीवी कैमरास को भी लगाए गए हैं, तो अगर आप मोबाइल में बात करते हुए देखे गए तो भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस है जिसे आपको फॉलो करते हुए ही जाना है। आने वाले वीडियोस में कौन-कौन से टिकट्स को रिलीज़ किया जाएगा, चाहे वो 300 के हों या वैकुंठ एकादशी के टिकट्स हों या सीनियर सिटीजन्स के फिजिकली चैलेंज्ड और मेडिकल कंडीशन वाले भक्तों के टिकट्स हों, सभी कुछ सितंबर ट्वेंटियथ के बाद से रिलीज़ करने शुरू हो जाएंगे। तो उसके पहले ही मैं पूरी डिटेल्ड वीडियो आप तक लेके आऊँगी, जहां पर मैं एक्सप्लेन करूंगी कि इन टिकट्स को आप offline में या ऑनलाइन में किस तरह से बुक कर सकते हैं। आशा करती हूँ ये वीडियो भी आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमारे New Channel को ज़रूर देखें और उसे भी अपना पूरा प्यार और आशीर्वाद दें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः।